अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंड़ी में बिल्कुल भी दवाना ना भूले ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले नमस्कार, SM News में आप सभी का स्वागत है, मेरा नाम है सरिता कुमार, आज हमारे साथ है अग्रोकेट दिनेश कुमार, जो कि बहुजे समाज के बहुत बड़े चिंतक हैं, आज हम इनसे बात कहने चाहेंगे कि अपसरा बहुजे समाज के लोग जब चुनाओं में अपना नाम उनका नामंकन रद कर दिये जाते हैं, इसके पीछे मुख वजए यह है कि जितने भी ब्रहामणबादी तागते हैं, वो नहीं चाहते कि बहुजन समाज के लोग उबर के साम आएं और उनको सीधे तोर पर टक कर दें, जहां जहां भी उनको खत्रा होता है, कॉंग्रेस या उनको नामंकन अपना दाखिल किया, उसके बाद उनका नामंकन रद कर दिया गया, उनको एक लीगल नोटिस दिया गया, लोग प्रद्नेदुत अधनियम उन्नी सुट्किया उनकी धारणों के दिन, उसमें प्रोभीजन है कि जो भी केंद्री क्रबचारी, जो केंद्र सरक अगर उसको दो साल के भीत पांच साल के भीत रटा दिया जाता है, तो उसे निर्वाचन आयोग से एक अनापत्ती प्रमाणपत्र लाकर के दाखिल करना होगा, तो यह पांच साल का जो गैप था उसमें बताया गया तो उसे प्रमाणपत्र देनी की जरूरत है, उनको 19 प्रमाणपत्र लाने की जरूरत नहीं थी, फिर भी उनका नामंकन बीजेपी के सारे पर नरस्त करा दिया गया, क्योंकि वहां एक बात वरती के वहां लगबग 118 की करीब कर्डिटेट थे, उन्होंने नामंकन दाखिल किया, उनके 70 पीसदी जो नामंकन है वो नरस्त कर द रहे थे, यदको चुनाव रड़ते, तो निश्च दूरूप से मोधी की पराज़त ते थी, और मोधी अपनी आपको बचाने के लिए, बीजेपी ने अपनी साख बचाने के लिए, उनका नामंकन नरस्त कराया है, फिलाल उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दा बाना ना भूले, ताकि सबी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें, आप पे सबसे पहले